नमस्कार दोस्तों, गुद मॉर्णिंग स्टुडेंट्स, I hope आप घर पे ही होंगे, तो दोस्तों, आज का अमारा इस सेशन का टोपिक है, दोस्तों, जब से ये लोगडाउन शुरू हुआ है, या पूरे विश्व में कोरोना का संकर्मन प्रारंब हुआ है, तब से हम कुछ वर्ड यूजुली आप लोगोंने रेगुलरली सुने होंगे, जैसे इन्फेक्शन या संकर्मन, दूसरा इम्म्यूनिटी पावर, तो दोस्तों, आज की इस लेशन में, आज की इस टोपिक में हम चर्चा करेंगे, ये चीज़े वास्तों में है क्या, दोस्तों, अगर हुमन बोडी, हमारी बोडी के संदर्म में, हम बात करें, तो प्रती दिन, कई परकार के वाइरस, बेक्टीरिया, फंजाई, प्रोटो जुआ, ये हमारी बोडी में इंटर करते हैं, प्रवेश करते हैं, अब इन में से, बहुत सारे, किसी ने किसी डीजीज के लिए, रेस्पोंसिबल होते हैं, दोस्तों, हमारी बोडी की जो इस्कीन है, जो सबसे आउटर मॉस्ट लेयर है, हमारी तुच्चा जो है, ये इन के लिए सबसे पहला बेरियर बनाती है, रोग उत्पन करने वाले, डीजीज उत्पन करने वाले, इन वाइरस को, बेक्टीरिया को, फंचाई को, प्रोटो जोवा को, हम पेथोजन या रोग जनक कहते हैं, और जब भी ये पेथोजन हमारी इस्किन को भेद कर, या स्वास के द्वारा जब हम ब्रिथिं करते हैं, या हमारे मूग के द्वारा जब ये अमारी बोडी में इंटर कर जाते हैं, तो इस अवस्था को, इस स्टेज को संकर्मन या इंफेक्शन कहा जाता है, दोस्तों, हमारा सरीर अपने आप में एक बहुती सूपर स्ट्रेक्चर है, इम्म्यूनिटी, इम्म्यूनिटी का मतलब होता है रोग परती रोधक सम्ता, दोस्तों, हमारी बोडी में बहुत सारी सिस्टम है, जो एक दूसरे से इंटर कनेक्टेड होते हुए अपना फंक्शन करते हैं, जिसे हमारी बोड़ी जो है एक regular way में चलती रहती है। इसी प्रकार हमारी बोड़ी का जो immune system है इसे हिंदी में हम केते हैं प्रति रक्सातंत। इसका काम है हमारी बोडी में बाहर से आने वाले इन पेथोजन इन रोग कारकों को पहचानना तथा उन्हें नश्ट कर देना कुछ ऐसी क्रियाएं करना जिससे इनका संकर्मन हमारी बोडी में ज्यादा ना हो और दिरे दिरे ये समाप्त हो जाए आपने देखा होगा हम अपने आज पास भी देखते हैं हमें से बहुत जल्दी बिमार हो जाते हैं लेकिन अधिकांस तरह इसा नहीं होता उनके साथ में इसका रीजन क्या है यदि हमारी बोडी का इम्म्यून पावर प्रति रक्षा तंत्र प्रति रक्षा सक्ति कमजोर है तो बाहरी वातावरण से ये जो पेथो जना रहे हैं बहुत जल्दी हमारी बोडी में अपना इंफेक्शन करते हैं रिजल्ट हम किसी ने किसी डिजीज से सफर करते हैं तो दोस्तों अभी ये वर्ड बहुत चला है ये एक हमारे साइन्स की एक ब्रांच है जिसे इम्म्यून लोजी भी कहा जाता है अब एक्शन में ये फंक्शन कैसे करती है तो दोस्तों हमारी बोडी में हमारा इम्म्यून सिस्टम दो परकार से डवलप होता है सबसे पहला जो इम्म्यून पावर है वो हमें हमारे हमारी माता से मिलता है हमारी मदर से हमें हम इसे कहते हैं यह जन्म जात हमारा पावर है जो हमें मिलता है फिर हम विबिन परकार की बीमारियां डिजीज जो है उनके लिए टीके लगवाते हैं वेक्सिनेशन करवाते हैं तो इसे हम एक्वाइड इम्म्यूनिटी कहते हैं और जैसा कि आप जानते हैं जब भी हम टीका लगाते हैं किसी भी रोग का तो उस रोग की डेड जो पैथो जनस है उनको हमारी बोडी में इंटर परवाया जाता है ताकि हमारी बोडी का इंम्म्यून डाया़ कर ले उन्हें पहचान ले और वहिश्यमें जब कभी भी वास्तमिंवें असे कोई nós प्यामरिशन हमारी इंटर करें तो यह तूरंत उन दूण कर उन्हें नस्ट करते हैं, तो दोस्तों, इनफेक्षन या संखर्मन कार्णों से बृठिंग से भी हो सकता है, हम कोई फूड लेते हैं, मोईजन करते हैं, कुछ बैक्टिरियर्य। कुछ पेरज़ाइज बैक्टिरियरें। उनसे भी हमारी बोड़ी में इंटर करते हैं और जब भी ऐसा होता है कि कोई पेथोचन हमारी बोड़ी में इंटर करता है तो हमारा इम्यून सिस्टम हमारा प्रतिरक्षातंत्र एक क्विक रेस्पोंस देता है अब एक क्विक रेस्पोंस क्या क्या हो सकते हैं हमारी बोड़ है या हमारे गले में हमारे नाक में कफ फोर्मेशन हो जाता है रीजन क्या है यह सब बेरियर है किन के लिए इन पेथोजन्स के लिए ताकि इनको और ज्यादा इनफेक्शन करने से हम वोख सके तो तो दोस्तों के अब ही आपने देखाऊगा हम अ कि कि हम सबसे पढ़े हैं सुन रहे हैं सुन रहे Ce semua एंग्याविर मेंन ब्रीज देख मैंट टुमैन में जैसा की हमें बताया जा रहा है तो सबसे पहला परियास हमें यही करना है कि इस इंफेक्शन को ब्रेक करें ताकि आगे से आके इनका इंफेक्शन ना हो तो दोस्तों अभी तक एक बड़ी रोच्छक जानकर देता हूं मैं आप हो इम्म्यूनिटी अमारी बोड़ी में एक तो जन्मजात होती है और दूसरा वेक्शिन लगाकर अमारी बोड़ी में इसे जन्रेट कराया जाता है लेकिन कई बार क्या होता है कि कुछ ऐसे इंसिडेंट हो जाते हैं जब पॉसिबल नहीं होता कि अब हम वेक्शिन लगाएं तो ऐसी इस्तथी से आपको एक बात बताता हूं मैं आपको माल लीजिए आपको जरीले साप ने काट लिया जाहिर सी बात है हमने ऐसा कोई वेक्शिन पहले से लगाया हूँ नहीं तो साप ने काट लिया उसका जहर उसका पोईजन हमारी बोड़ी में इंटर कर चुका है तब हम कैसे बचेंगे तो दोस्तों इस समय क्या किया जाता ह इंजेक्शन के माध्यम से डायरेक्ट जो एंटीबोडी जहें उनको हमारी बोड़ी में डाला जाता है जिससे ये एंटीबोडी हमारी बोड़ी की उस प्रटीकुलर पोईजन से हमारी जो है शुरग्सा करती है तो जैसा मैंने अभी उदान दिया आपको सापके काटने पर एंटी स्नेक वाइल लगाया जाता है तो दोस्तों कुछ बातें और है हमारा इम्म्यून सिस्टम काफी हद तक निर्बर करता है हमारी लाइफिस्टाइल कैसी है हमारा जो टेली खाना हम खा रहे हैं है उसमें न्यूट्रियंट कितने हैं और डेली हम वर्क आउट कितना कर रहे हैं दोस्तों वर्तमान समय में आपंने देखा ऑगा बोग सारे वाइरस के बारे में आप सुन रहे हैं वर्तमान तो चली रहा है दो स्तों याद रखी अगर आपकी पोड़ी का इम्म्यून सिस्टम अच्छा होगा, डवलब होगा, तो आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं, इसके लिए आपको बेलेंस डाइट लेनी होगी, संतुलित आहार लेना होगा, ऐसा खाना लेना होगा, जिसमें बोजन के सभी आविशक उपस्थित हो, हमारी लाइफ इस्टाइल हमें चेंज करनी होगी, हमें व्यायाम, फिजिकल वर्क, इन पे ध्यान देना ही होगा, ताकि आने वाले समय में, जेसी परिस्थितियों से आज हम गुजर रहे हैं, वेसी परिस्थितियों का फिर कभी हमें सामना ना करना पड़ याद रखें, यदि यह हमारी बोडी, हमारी यह जो मशीन अंदर से स्वस्थ है, निस्चीत रूप से हम स्वस्थ ही रहेंगे, तो दोस्तों, आगे नेक्स चेप्टर में हम TK या वेक्सिन के बारे में बात करेंगे, तो आज आपको यह जानकारी कैसी लगी, अपने कमें से मुझे अवगत कराती रहें, और ज्यादा से ज्यादा इस चैनल को सबिस्क्राइब करें, ताकि हम बहुत सारे मनोरंजक वीडियो है, एजुकेशनल वीडियो है, मोटिवेशनल वीडियो है, आपके लिए ला पाएं, एक छोटा सा प्रियास है आप लोगों के लिए, त ताकि आप अपनी समय का सदुपियो कर पाएं, दोस्तों हमेशा की तरह निविदन करूंगा, घर पे रहें, सेफ रहें, और हम जरूर जीतेंगे कोरोन के खिलाप इस जंग को, लेकिन परियास हमें करना ही होगा, तो दोस्तों एक बार फिर, आपका दिन मंगल कारी हो, तब तक के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद, थेंक यू